नमस्कार व्यूअर्स, मैं हूं Amish Devgan और आप देख रहे हैं देश की सबसे लोकप्रिय debate Aar Paar. T twenty world cup में भारत पाकिस्तान से हारा तो कहा गया कि खेल को खेल की तरह लेना चाहिए, खेल भावना को सर्वोपरि रखना चाहिए। बात सही भी है, खेल को खेल की तरह ही लेना चाहिए, ऐसा ही होना चाहिए। लेकिन हुआ क्या मैं आपको बताता हूं। लेकिन जब आपका प्रतिद्वंदी पाकिस्तान जैसा हो तो देश तो खेल भावना केवल एक शब्द बनकर ही महज रह जाता है, क्योंकि पाकिस्तान जैसा देश साजिशों से कभी बाज नहीं आता। भारत की हार के बाद सोशल मीडिया पर एक बड़ा खेल खेला गया। भारतीय टीम के तेज गेंदबाज मोहम्मद शमी को सोशल मीडिया पर जमकर ट्रोल किया जाने लगा। उन्हें पाकिस्तान का एजेंट कहा गया, उन्हें हार की वजह बताया जाने लगा। हैरानी की बात यह है कि भारत के भी कुछ बुद्धिजीवी, बड़े बुद्धिजीवी क्रिकेटर अपने वेरीफाइड ट्विटर अकाउंट से भारत के ही खिलाफ एजेंडे में लग गए। दुनिया भर में भारत को बदनाम करने में इनकी बड़ी भूमिका रही। उन्होंने यह भी जरूरी नहीं समझा कि शमी को ट्रोल करने वालों के बारे में थोड़ी पड़ताल कर ली जाए, थोड़ा देख लिया जाए आखिर ट्रोल कर कौन रहा है। आज मैं उन तमाम ट्रोल्स और उनके लिए बैटिंग करने वाले लिबरल्स को बेनकाब करूंगा व्यूअर्स, जो पाकिस्तान की साजिश को हवा दे रहे थे। ये वही बुद्धिजीवी गैंग है जो तब चुप रहते हैं जब वकार यूनिस एक टीवी चैनल पे, एआरवाई पाकिस्तानी न्यूज चैनल पर खुलेआम कहता है कि उनके लिए सबसे बड़ा खुशी का पल था जब पाकिस्तानी खिलाड़ी हिंदुओं के बीच मैदान में नमाज पढ़ रहा था। यानी जब रिजवान ने नमाज पढ़ी तो वो हिंदुओं के बीच खड़ा था, वो सबसे खुशी का पल था। वो वीडियो मैं दिखाऊंगा आपको, वो वीडियो मैं आपको दिखाऊंगा और बार बार उस वीडियो को देखिए, सुनिए, समझिए। मानसिकता, विचार क्या था। यह बुद्धिजीवी तब भी खामोश रहे जब आईसीसी के मंच पर पाकिस्तानी प्रेजेंटर कह रहा था कि भारत को हराकर पाकिस्तान ने कुफ्र को खत्म कर दिया है। यहां कुफ्र का मतलब समझाना बड़ा जरूरी है। कुफ्र यानी वो काम जिसकी हदायत अल्लाह ने नहीं दी है। सवाल यह है कि क्या इस्लामोफोबिया के ढिंडोरे के पीछे, शमी की ट्रोलिंग के पीछे, बांग्लादेश में हिंदुओं को मारा जा रहा है, काटा जा रहा है, उसके पीछे हिंदू फोबिया फैलाने की साजिश हो रही है। आज इसी मुद्दे पर होगी देश की सबसे बड़ी बहस, हिंदू फोबिया टूल किट। अगर आप हिंदुस्तान के वासी हैं, इस देश से प्यार करते हैं, इस विचार से प्यार करते हैं, तो हिंदू फोबिया टूल किट पे आज जरूर ट्वीट करिएगा, क्योंकि ऐसा लगता है कि ये मैच नहीं था, ये तो जिहाद था।
आज।
24 अक्टूबर को एक क्रिकेट मैच हुआ। भारत और पाकिस्तान की टीमें आमने सामने थी। भारत मैच हार गया। इसके बाद एक बहुत बड़ा एजेंडा शुरू हो गया। पाकिस्तान ने इस मैच को धार्मिक रंग देना शुरू कर दिया। शुरुआत मैच के प्रेजेंटेशन से हुई।
पाकिस्तान ने इंडिया को T twenty world cup, men's T twenty world cup में हरा दिया,
अभी ये शुरुआत है और पहला मैच हम जीते हैं, उससे कॉन्फिडेंस आया और <laughs> ये तो अल्लाह का करम।
लेकिन कुफर तो टूट गया।
आईसीसी के मंच पर प्रेजेंटर की भूमिका में ये पाकिस्तान के पूर्व क्रिकेटर वाजिद खान है, जो कह रहे हैं कि कुफ्र खत्म हो गया। कुफ्र यानी कि ऐसा काम जिसकी हिदायत अल्लाह ने न दी हो। अब जरा इन्हें भी सुन लीजिए। ये पाकिस्तान के पूर्व तेज गेंदबाज वकार यूनिस हैं, जो मैच के बाद अपनी जहरीली राय रख रहे थे।
सबसे अच्छी बात जो रिजवान ने की कि फिर उसने माशाल्लाह उसने ग्राउंड में खड़े होकर नमाज पढ़ी जो कि हिंदुओं के बीच में खड़े होकर, so that was really something very very special for me.
यकीन नहीं आया तो एक बार फिर सुनिए।
सबसे अच्छी बात जो रिजवान ने की कि फिर उसने माशाल्लाह उसने ग्राउंड में खड़े होकर नमाज पढ़ी जो कि हिंदुओं के बीच में खड़े होकर, so that was really something very very special for me.
Hindustan के किसी भी लिबरल बुद्धिजीवी ने इन बयानों की निंदा नहीं की, लेकिन मोहम्मद शमी को जब ट्रोल किया गया तो देखिए कैसे वेरीफाइड ट्विटर अकाउंट वाले लिबरल मैदान में उतर आए और भारत में कथित भेदभाव, सांप्रदायिकता के एंगल को खूब जोर शोर से उठाना शुरू कर दिया। लेकिन आपको यह जानकर हैरानी होगी कि शमी की ट्रोलिंग के पीछे पाकिस्तान का ही हाथ था। ये देखिए इसके सबूत। सबूत नंबर एक, आदिल तैयब नाम के इस व्यक्ति ने ट्वीट कर कहा, मोहम्मद शमी पाकिस्तान की तरफ से खेल रहे हैं। अब जरा ये तैयब कौन है ये भी जान लीजिए। ये कराची का रहने वाला है और एक पाकिस्तानी न्यूज चैनल में काम करता है। सबूत नंबर दो, ये देखिए, मोहम्मद कामरान नाम के इस व्यक्ति ने ट्वीट कर कहा, शाबाश आईएसआई एजेंट मोहम्मद शमी। मोहम्मद कामरान भी कराची का ही रहने वाला है। ऐसे तकरीबन 70% ट्वीट पाकिस्तान से ही हुए, जिसके जरिए भारत की छवि पूरे विश्व में खराब करने की कोशिश की गई। भारत की हार का जश्न मनाना, पटाखे फोड़ना, भारतीय खिलाड़ी को साजिश के तहत निशाना बनाना, क्या ये सब सामान्य है? क्या हिंदू फोबिया फैलाने की साजिश हो रही है? क्या बांग्लादेश में हिंदुओं पर अत्याचार इसी कड़ी का हिस्सा था? आज इसी मुद्दे पर होगी देश की सबसे बड़ी बहस। आर पार मैच था, जिहाद नहीं।
लेकिन आज ये चर्चा मेरे दोस्तों, मेरे व्यूअर्स सामान्य नहीं है, और ये सामान्य इसलिए नहीं है, अक्सर मैं अपने शब्दों को बहुत संभाल के इस्तेमाल करता हूं, लेकिन आज जो मैं शब्द इस्तेमाल कर रहा हूं उन्हें बहुत सोच समझ के इस्तेमाल कर रहा हूं। वो इसलिए इस्तेमाल कर रहा हूं क्योंकि जिस तरह का वाकया हुआ है, जिस तरह के सबूत हमने जुटाए हैं, वो वाकई हैरान करने वाले हैं। सोचिए, 70% तक मैं इसलिए रुक रहा हूं, 70-80% तक ये जो ट्रोलिंग थी ये पाकिस्तान से थी। इसका एक बड़ा हिस्सा आप कह सकते हैं अराउंड 90% ये पाकिस्तान से ट्रोलिंग थी, 5% बांग्लादेश से थी, सिर्फ 5% हिंदुस्तान से थी। और सोचिए, उसके बिना पर एक मन बना लिया गया कि भारत में शमी को टारगेट किया जा रहा है। वकार यूनिस कह रहा है कि उसको रिजवान का खेल अच्छा नहीं लगा, उसने अच्छी परफॉर्मेंस करी, वो उसको अच्छा नहीं लगा। उसको सबसे अच्छा क्या लगा वकार यूनिस को? वकार यूनिस को सबसे अच्छा लगा कि हिंदुओं के बीच में बैठ के रिजवान ने नमाज पढ़ी। एजेंडा साफ है दोस्तों, व्यूअर्स, एजेंडा साफ है। लेकिन अब मैं आपको एक एक करके बताता हूं कि हिंदू फोबिया की साजिश का विश्लेषण क्या है। भारत मैच हारा क्योंकि प्रदर्शन खराब था, कोई दो राय नहीं। खिलाड़ियों की आलोचना की जाए समझ में आता है, विराट कोहली की भी आलोचना हुई, आलोचना हुई बाकी खिलाड़ियों की भी। शमी की आलोचना के साथ धार्मिक एंगल को जोड़ा गया और देश के राजनेताओं ने जोड़ा जी, राहुल गांधी ने जोड़ा जी, असदुद्दीन ओवैसी ने जोड़ा जी। मैं जानना चाहता हूं कि बिना पड़ताल करे कुछ भी कोई कर देता है, कह देता है। शमी की ट्रोलिंग पाकिस्तान से हो रही थी, कुल मिलाकर भारत को बदनाम करने की एक कोशिश हुई। न्यूयॉर्क टाइम्स, गार्डियन में लेख छप गए कि देखिए भारत में कितनी इंटॉलरेंस है, शमी को टारगेट किया जा रहा है, 11 खिलाड़ियों में से एक मुसलमान है, उसको टारगेट किया जा रहा है। झूठ, सरासर झूठ, बेबुनियाद। वकार यूनिस ने कहा मैदान पर नमाज पढ़े जाना मेरे लिए सबसे बड़ा खुशी का पल। पाकिस्तान की जीत नहीं, वकार यूनिस का कहना है कि सबसे ज्यादा खुशी का पल जब हिंदुओं के सामने मैं रिजवान नमाज पढ़ रहे थे। सोचिए आप। शमी के खिलाफ 90% ट्वीट पाकिस्तान से किए गए, 5% ट्वीट बांग्लादेश से, 5% हिंदुस्तान से। इस्लामोफोबिया के बहाने हिंदू फोबिया की साजिश हो रही है। अक्सर कहा जाता था Islamophobia, Islamophobia, actually this is a Hindu phobia and Hindu phobia is real. मेरे साथ बात करने के लिए संबित पात्रा, सुबुही खान, मेरे साथ आज की इस चर्चा में जुड़ रहे हैं शोहेब जमई, शदाब चौहान, माजिद हैदरी। आप तमाम लोगों का स्वागत है। माजिद हैदरी, मोहम्मद शमी की तो ट्रोलिंग पाकिस्तान से हो रही थी, गाली आप लोग अपने देश को दे रहे थे।
क्यों?
अमीश भाई, दो पंक्तियों से शुरू करूंगा।
जी।
हंगामा है क्यों बरपा, थोड़ी आतिशबाजी जो की है, डाका तो नहीं डाला, चोरी तो नहीं की है। देखिए, जो मैच था, क्रिकेट मैच था, क्रिकेट के मैदान में और मैदान जंग में फर्क होता है, लेकिन हमारे देश में वहां पर भी पाकिस्तानी टीम को शत्रु देखा गया, जहां पर के विराट कोहली जी ने बाबर आजम को गले लगाया।
जी।
हमारे देश में वैसे हालात हो गए, जिस देश में इमरान खान का एडवर्टाइजमेंट चलता था, इमरान द इररेजिस्टिबल खान, सिंथॉल साबुन का एड आता था, वहां पे आज पाकिस्तान के प्लेयर को एक शत्रु की नजर से देखा जाता है। वो इसलिए देखा जाता है कि यहाँ पे कुछ लोगों ने, कुछ उनके चाहने वालों ने पाकिस्तानी टीम की सराहना की, वहां से सारी आग लगी, वरना तो कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए थी क्रिकेट के मैच में।
नहीं, प्रॉब्लम मैं बताता हूं, प्रॉब्लम प्रॉब्लम तो उसी वक्त शुरू हो गई थी, प्रॉब्लम तो उसी वक्त शुरू हो गई थी जब यह कहा गया कुफ्र करने गए हैं।
हमारा
प्रॉब्लम तो उसी वक्त शुरू हो गई थी जब वकार यूनिस ने बोला मेरे लिए मैच में सबसे सुंदर खूबसूरत पल यही था जब हिंदुओं के सामने नमाज पढ़ी जा रही थी।
देखिए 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 अमीश भाई, देखिए अमीश भाई, किसी
प्रॉब्लम तो तब शुरू हो गई थी।
देखिए अमीश भाई, आप एक इंटेलेक्चुअल हैं, एक उर्दू का मुहावरा है
प्रॉब्लम तो तब शुरू हो गई थी कि जब भारत हारा, पाकिस्तान की जीत पे आतिशबाजी करी गई कई इलाकों में। प्रॉब्लम तो तब शुरू हो गई थी। प्रॉब्लम तो तब शुरू हो गई थी कि ये फर्जी ट्रोलिंग को फर्जी ट्रोलिंग को एजेंडा बनाया गया।
जी, उससे प्रॉब्लम क्यों है? आतिशबाजी से प्रॉब्लम क्यों है? आप मुझे बताइए, मेरे देश में संविधान
अच्छा ये बताइए, मैंने तो आपसे सीधा सवाल पूछा, आपने बोला थोड़ी आतिशबाजी तो की है, आफत क्यों हो गई, जो भी आप शेर पढ़ रहे थे। मैं तो आपसे सरल सवाल पूछ रहा हूं, ये ट्रोलिंग तो पाकिस्तान से हो रही थी, गाली हिंदुस्तान को क्यों दे रहे थे? हिंदुस्तान का क्या लेना देना था इससे? इस खूबसूरत मुल्क में आप रह रहे हैं माजिद हैदरी, इस देश में आके आप, आप मेरे कार्यक्रम में आके आप क्या कुछ नहीं बोले भारतीय सेना के बारे में, क्या कुछ नहीं बोले आप बाकी चीजों के बारे में, देश के प्रधानमंत्री के बारे में, इसके अलावा बाकी दस चीजों के बारे में, लेकिन उसके बावजूद, उसके बावजूद आपको कार्यक्रम में बुलाया जाता है, आपको बाकी वक्ता सुनते हैं। पाकिस्तान में ऐसा नहीं होता, सऊदी अरब में ऐसा नहीं होता, ईरान इराक में ऐसा नहीं होता, गर्दन उड़ा दी जाती है सामने वाले की। लेकिन यह देश लोकतांत्रिक देश है, लोकतंत्र का मतलब यह नहीं है कि झूठ परोसा जाए।
देखिए देखिए अमीश भाई, पिछले दो मिनट से आप बोल रहे हो और आप बोल रहे हैं मुझे आपने बात करने के लिए बुलाया।
हां, आप 40 सेकंड रख लीजिए।
देखिए मुझे भी अपना पक्ष रखने का मौका दें।
जी सर।
देखिए हमारे देश का जो संविधान है, article 19 of the Indian constitution, वो हर भारतीय देशवासी को दुनिया के किसी भी विदेशी व्यक्ति की सराहना करने की इजाजत देता है, उसके लिए पटाखे फोड़ने की इजाजत देता है। मुझे कर, ये जो कंगना रनौत है वो पसंद नहीं, मुझे केट विंसलेट पसंद है, तो क्या मैं उससे देशद्रोही हो गया? ये मुझे अधिकार देश का संविधान देता है। अगर आपको इससे प्रॉब्लम है तो आप देश छोड़ के चले जाइए। लेकिन बात यह है कि शुक्र है आज अजहरुद्दीन यहाँ के कैप्टन नहीं थे, आज उनको ईडी ने भी रेड कर दिया होता, एनआईए ने भी रेड कर दिया होता।
ठीक है, संबित पात्रा का मैं रुख करता हूं। संबित पात्रा, क्रिकेट के खेल तो हमने कई सारे देखे, बहुत सारे मैचेस हम देखते हैं, लेकिन कभी आपने सुना है वकार यूनिस स्केल का क्रिकेटर ये कह रहा हो कि मेरे लिए तो सबसे ज्यादा खुशी का पल रिजवान की परफॉर्मेंस नहीं थी, उन्होंने मैच में परफॉर्मेंस कैसे करी, सबसे ज्यादा खुशी का पल यह था कि हिंदुओं के बीच में नमाज पढ़ी गई। और एक और कमेंटेटर आईसीसी के पटल पे कह रहा है बीसीसीआई को कार्रवाई करनी चाहिए, बोलना चाहिए कार्रवाई करने के लिए कि कुफ्र हो गया ये तो।
देखिए अमीश भाई, अगर हम ये सब एक्सपेक्ट नहीं कर रहे थे तो हम मूर्ख हैं। देखिए याद करिए शहीद अफरीदी, वो एक दिन अपने घर जाता है और उसकी वाइफ को आरती करता हुआ देख लेता है टीवी टीवी में कोई आरती चल रही होती है टीवी, Indian टीवी शो पे, तो वो टीवी उठाकर फेंक देता है और टीवी को तोड़ देता है। ये शहीद अफरीदी का खुद कन्फेशन था। दानिश कनेरिया, आपको पता है किस प्रकार से पूरा का पूरा वीडियो लीक हुआ था। दानिश कनेरिया एकमात्र हिंदू क्रिकेटर पाकिस्तान का, और उसके साथ किस प्रकार का बर्ताव किया गया यह भी आपने देखा है। शोएब अख्तर आपको याद है, शोएब शोएब अफरीदी आपको याद है कि किस प्रकार शोएब अफरीदी ने कहा था कि हम तो गजवाए हिंद बनाएंगे, हम पहले कश्मीर को कैप्चर करेंगे, उसके बाद हम पूरे हिंदुस्तान को अटैक करते हुए हिंदुस्तान में गजवाए हिंद स्थापित करेंगे। ये वीडियो अभी भी चल रही है। तो हम मूर्ख होंगे अगर हम ये सोच रहे हैं कि वहां बड़े अच्छे लोग रहते हैं। देखिए जहां तक पाकिस्तान का सवाल है, पाकिस्तान
लेकिन हम तो ये कहते हैं संबित पात्रा, हम तो ये कहते हैं कि हम एक हैं। मैं तो एक टेलीविजन कार्यक्रम की वीडियो क्लिप देख रहा था, हरभजन सिंह कह रहे थे शोएब अख्तर को हम एक है भाई, भाई हम एक हैं, हम एक हैं। उसने बोला हम एक नहीं है। शोएब अख्तर ने पलटवार किया और वही काटा, उसने बोला हम एक नहीं है, हमारी विचारधारा अलग है।
तो आप कह नहीं, आप कहते रहिए।
तो फिर हम इस एक है का नाटक क्यों कर रहे हैं?
चलिए मैं मैं आपको आपसे 10 सेकंड लूंगा और 10 सेकंड में एक ऐसी मूवी की स्टोरी बताऊंगा 10 सेकंड में ही, जिसको हम सबने देखा है मगर अंग्रेजी में देखा है।
जी सर, जी सर।
आपने ट्रॉय मूवी देखा होगा। अभी केट विंसलेट की बात कर रहे थे, मैं ब्रैड पिट की वो मूवी ट्रॉय का आपको जिक्र करता हूं। ट्रॉय एक देश था और स्पार्टा की राजकुमारी को ले आए थे हेलेन को, और ट्रॉय और स्पार्टा के बीच में लड़ाई होती है। स्पार्टा बहुत पावरफुल था और उसके बावजूद ट्रॉय ने जिस शिद्दत के साथ ये लड़ाई लड़ी, स्पार्टा घुस नहीं पाया ट्रॉय के अंदर, मगर अंततोगत्वा बाहर एक ट्रोजन हॉर्स, एक घोड़ा बना के चला जाता है और घोड़े के अंदर दुश्मन छिपे हुए होते हैं और बेचारे भोले भाले लोग वो कहते हैं ये तो बड़ा ही शुभ निशानी है, इस घोड़े को हम अंदर लेके इसकी पूजा करेंगे। उस घोड़े को अंदर ले आते हैं, फिर जो हुआ वो आपने देखा है, रात को घोड़ा खुलता है और ट्रॉय ध्वस्त हो जाता है, जला दिया जाता है। ये ट्रोजन हॉर्स की कहानी है। आप एक है एक है पाकिस्तान के साथ करते रहे कि हम भाई भाई हैं पाकिस्तानी और हम करते रहे, और वो ट्रोजन हॉर्स, वो ट्रोजन हॉर्स यहां भी बैठा हुआ है। हम जानते हैं वो ट्रोजन हॉर्स कौन है, मगर हम में ये हिम्मत नहीं है और ये पॉलिटिकल करेक्ट होने की कोशिश में हम उस ट्रोजन हॉर्स को ट्रोजन हॉर्स बता नहीं सकते हैं। अभी आप देखिएगा इस डिबेट के बाद वो ट्रोजन हॉर्स बोलेगा कि मुझे
देखिए अमीश भाई, ये हम लिबरल मुसलमानों को ट्रोजन हॉर्स
नहीं
देखिए
बोल रहे हैं, ये
नहीं नहीं नहीं, अरे
ट्रोजन हॉर्स बोलना शुरू कर दिया।
ये एक आपत्तिजनक बात है।
माजिद,
देखिए क्या बोल रहे हैं, वो यहाँ पर बैठा है ट्रोजन हॉर्स।
मैंने आपको ट्रोजन हॉर्स बोला था, आपको कैसे मालूम?
ये देखिए कैसे शब्दों का प्रयोग हो रहा है एक मुसलमान के खिलाफ।
मैंने आपको ट्रोजन हॉर्स बोला, आपको कैसे मालूम? इ, इ, इनकी आवाज को कम करिए। मैंने तो इनको ट्रोजन हॉर्स नहीं बोला, इनको कैसे लगा कि ये ट्रोजन हॉर्स है? इनको कैसे मालूम पड़ा कि यही ट्रोजन हॉर्स है? मैंने तो इनको बोला नहीं था, इनको लगने लगा कि यही ट्रोजन हॉर्स है।
देखिए, आपने कहा वो ट्रोजन हॉर्स यही हमारे बीच बैठा है।
देखिए अमीश भाई, अमीश, मैंने
आप बताइए, आप देश के मुसलमानों को ट्रोजन हॉर्स बोलते हैं, क्या यही सिखाई आप सिखा रहे हैं?
तो हमारे बीच मतलब डिबेट में नहीं, देश में। अरे ये ट्रोजन हॉर्स हमारे बीच में बैठा है, मतलब देश की भूमि में मौजूद है। आपको क्यों लगा माजिद हैदरी जी की वो ट्रोजन हॉर्स आप ही हैं, और आप क्यों इस प्रकार से एकदम बौखला गए? आप बताइए, कुछ तो गड़बड़ है ना। मैंने तो नहीं कहा कि माजिद हैदरी बैठा हुआ है यही ट्रोजन हॉर्स है।
नहीं, देखिए, देखिए, आप, आप, आप मुसलमानों को इन्हीं शब्दों के प्रयोग से इस्तेमाल करते हैं, ट्रोजन हॉर्स बैठा है मुसलमान।
मैंने कहा ट्रोजन हॉर्स हमारे देश में है, और आप नहीं, आप क्यों ट्रोजन हॉर्स से आपको क्यों नाराजगी है?
आप मुझे बताइए, अगर किसी ने खुशी मनाई पाकिस्तान की जीत पे तो प्रॉब्लम क्या है?
आपको क्यों लगा कि आप ही ट्रोजन हॉर्स है?
आपने मैच अलाउ क्यों किया पाकिस्तान अगर दुश्मन है?
अमीश भाई जरा, अमी, अमीश भाई इन, इन्होंने खुद ही एक्सेप्ट कर लिया कि ये ट्रोजन हॉर्स है।
आपकी सरकार ने मैच होने क्यों दिया दुश्मन पाकिस्तान के साथ? बताइए देश को। आप छोड़िए ये हेलेन, हेलेन ट्रॉय की स्टोरी सुनाना।
आप जरा ये साहब को रोकिए तो मैं बात करूंगा।
आप बताइए देश को मैच क्यों खेला शत्रु पाकिस्तान के साथ? पूछता है भारत आपसे आज ये
एक सेकंड, एक सेकंड माजिद,
अरे आपको केट विंसलेट पसंद है तो
सवाल, बताइए।
मैं एक सेकंड मा, मा, माजिद हैदरी, मैं आपका मैं, मैं माजिद हैदरी मैं आपका रुख करूंगा, लेकिन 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 मैं अब मैं अब शादाब चौहान के पास जाना चाहता हूं।
मैंने ट्रॉय की कहानी सुना दी, मैं क्या करूं इसमें? आप सुन लीजिए ना, आप सुन, मैं कंप्लीट कर लूं,
एक सेकंड सुमित, मैं आपको आगे मौका दूंगा। शादाब चौहान और मैं मैं आपको मैं आपको आगे मौका दे रहा हूं।
मैं थोड़ा कंप्लीट तो कर लूं, ये बीच में ट्रोजन हॉर्स आ गया था, मैं क्या करूं?
शादाब चौहान, कुछ महत्वपूर्ण सवाल है मेरा आपसे।
चलिए ठीक है।
शादाब चौहान, शमी को लेकर तो आपने ट्वीट करा, शमी की ट्रोलिंग पाकिस्तान से हो रही थी, बांग्लादेश से हो रही थी, और आप यहां माहौल बनाने में लगे थे। एक बात बताइए, ये वकार यूनिस ने जो शब्द बोले कि मेरे लिए सबसे ज्यादा खुशी का पल यह था जब रिजवान ने नमाज पढ़ी हिंदुओं के बीच में, इस पे कितने ट्वीट करें आपने? गिन लीजिए, फोन वगैरह होगा आपके पास,
बिल्कुल बिल्कुल।
कितने ट्वीट करें?
सबसे पहले, हाँ, सबसे पहले अमीश जी, मैं तो पहले दिन से कह रहा हूं कि पाकिस्तान और आईएसआई चाहती है कि हिंदुस्तान के मुसलमानों को जनरलाइज करके बदनाम करे और अपने लिए इस्तेमाल करे, लेकिन उस ट्रैप में बीजेपी फंस जाती है। अब सवाल है कि शमी वाला, मैं पांडे जी और
अरे बीजेपी, मैं तो मैं आपसे सवाल देखिए देखिए शादाब भाई, मैंने तो आपसे बड़ा सरल सवाल पूछा।
आ, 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 अमीश जी,
वकार यूनिस पे आपने जो उन्होंने नमाज वाली बात बोली उस पे ऑब्जेक्शन आपने रेस करा कि नहीं करा?
बिल, बिल्कुल मैं जवाब दे रहा हूं अमीश भाई, कम, कंप्लीट होने दीजिए।
हाँ हाँ बता, जवाब जवाब दीजिए प्लीज।
एक पांडे जी कहते हैं ए, मैं, मेरे पास पिक्चर है, ये हजारों हजारों
अरे पांडे जी को छोड़िए, मैं तो मैं तो चौहान जी से पूछ रहा हूं, आप पांडे जी के चक्कर में पड़े हुए हैं। मैं चौहान जी से पूछ रहा हूं, ट्वीट करा था या नहीं करा था? फिर आगे बढ़ते हैं ना, संवाद तो ऐसे ही आगे बढ़ता है ना।
अगर आ, आ, अगर वकार यून हाँ वकार यूनुस साहब को मैं बहुत स्पष्टता से जवाब दे दूं कि यह हिंदुस्तान है, हम हजारों नहीं करोड़ों हिंदुओं के बीच नमाज पढ़ते हैं।
ट्वीट करा,
और अगर मैं सुन लीजिए, अब जवाब पूरा हो जाने दीजिए, मैं बहुत बड़ा जवाब देने जा रहा हूं, पूरा देश देख रहा है।
हाँ बहुत बड़ा, हाँ हाँ
मैं, मैं संबित जी मेरे घर, हाँ, संबित जी अगर मेरे घर आएंगे और उनका ईश्वर से परमात्मा से मन मिलाने का मन होगा तो मैं कहूंगा कि बिल्कुल करिए, और मैं संबित जी के घर जाऊंगा तो उनके घर नमाज पढ़ लूंगा। ये मेरा हिंदुस्तान है। और अगर वकार यूनुस माफी नहीं मांगते तो मैं उनके खिलाफ ट्वीट करता, लेकिन वकार यूनुस बड़े खिलाड़ी हैं, उन्होंने अपनी गलती पर माफी मांगी है। जब कोई व्यक्ति माफी मांग लेता तो उसमें क्या बचेगा फिर, मुझे बता दीजिए। और शमी को ट्रोल करने वाले पाकिस्तानी और बांग्लादेशी मैं नहीं जानता, लेकिन हिंदुस्तान के लोग हैं जो अजरुद्दीन के साथ क्या हुआ था, अजरुद्दीन का मुसलमान होने की वजह से करियर बर्बाद कर दिया, पूरा क्रिकेट करियर खराब कर दिया मोहम्मद अजरुद्दीन का।
अच्छा, ये अदील था करियर बर्बाद कर दिया अजरुद्दीन का। अजरुद अजरुद्दीन का अजरुद्दीन का नाम मैच फिक्सिंग में आया था।
जी, नफरत की बुनियाद पर, और ये इस्लामोफोबिया का हिस्सा है,
अजरुद्दीन का नाम मैच फिक्सिंग में आया था।
जबरदस्ती लाया गया, उनकी बढ़ती लोकप्रियता से लोग बौखला गए थे, वो देश का नेतृत्व कर रहे थे।
हाँ, सभी का ए, फिर अजय जडेजा का नाम आया, फिर अजय जडेजा का नाम आया, उसको जबरदस्ती लाया गया नाम। एनसी क्रोंजे का नाम आया,
नहीं नहीं बिल्कुल,
सबका जबरदस्ती। मतलब अजरुद्दीन मुसलमान है, उसका नाम जबरदस्ती आया।
क्या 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 वो सजा हो गई उनको?
क्या इलॉजिकल बात करते हैं आप लोग?
क्या सजा हो गई? क्या सजा हो गई?
क्रिकेट के अंदर भी हिंदू मुसलमान करते हैं।
क्या सजा हो गई उन सबको?
और तब तो अगर अजरुद्दीन का क्रिकेट करियर बर्बाद किया तो कांग्रेस ने बर्बाद कर दिया क्या?
क्या सजा हो गई सबको? मैं संबित
कांग्रेस की सरकार थी तब तो, बोलिए।
नहीं नहीं नहीं, जो भी था, जो भी था, मैं कांग्रेस और सपा और भाजपा की बात नहीं है, जिसने भी किया अजरुद्दीन के साथ गलत हुआ, और शमी को टारगेट किया जा रहा है कि वो मुसलमान है, क्योंकि वो चाहते नहीं है ना कि कोई लड़का मुसलमान का ने, नेतृत्व करे।
जो भी था क्या, जो भी था क्या भाई साहब, भाई साहब जो भी था क्या? देखिए वकार यूनिस पर मैंने इसलिए ट्वीट नहीं करा, उसने तो माफी मांग ली।
और रिजवान ने क्या कहा?
मैंने मैंने शमी पर इसलिए ट्वीट कर दिया क्योंकि मुझे लगा।
रिजवान ने क्या कहा? रिजवान ने क्या कहा?
देखिए अभी आपने देखिए अभी आपने अपने आप को बहुत अच्छे ढंग से एक्सपोज किया है। अभी मैं पढ़ रहा था आपका ट्वीट, और अभी जब मैं आपका ट्वीट पढ़ रहा था तो मैं पढ़ रहा था कि आप किस तरह से बधाई वगैरह दे रहे हैं पाकिस्तान की क्रिकेट टीम को कि बढ़िया करा आपने, न्यूजीलैंड को आपने हरा दिया। अगर पाकिस्तान की टीम क्रिकेट टीम इतनी अच्छी आपको लग रही है तो कराची रही है ना, किसने मना करा आपको कराची ना रहने के लिए?
बिल, बिल,
अगर आपको वकार यूनिस को तो आप माफी दे रहे हैं, उसने माफी मांग ली, मैंने माफी दे दी, और बाकी लोगों को तो आप माफी के बाद क्या, क्लैरिफिकेशन के बाद क्या आप माफ करने को तैयार नहीं होते।
बिल्कुल, अब जवाब से
आप अपना डबल स्टैंडर्ड इस तरीके से एक्सपोज कर रहे हैं कि आप अपने आप को खुद डिफेंड नहीं कर पा रहे।
अमीश जी,
अब एक सेकंड रुक जाइए, अब एक सेकंड रुक जाइए, एक सेकंड आपको मैं मौका दूंगा।
चलिए अमीश जी आप
संबित पात्रा, संबित पात्रा वकार यूनिस को माफ कर दिया गया है, लेकिन शमी के मामले में माफ, शमी के मामले में, शमी के मामले में जहां भारत का दोष था नहीं, भारत को माफ नहीं किया गया।
नहीं नहीं, पाकिस्तान वाले पे, पाकिस्तान वाले पे जवाब दे दीजिए टेन सेकेंड।
ये कोई होते भी नहीं है भारत को माफ करने वाले, लेकिन इन, इन लोगों ने भारत को बदनाम करने की कोशिश करी। संबित,
देखिए अमीश भाई, ध्या-, ध्यान से मेरी बात जरा सुन लीजिएगा। अमीश भाई, गलती किसकी है? गलती हिंदुस्तान में ही कुछ पत्रकार, कुछ नरेटिव ड्राइव करने वाले लेफ्ट लिबरल्स की है। आप याद करिए जब पाकिस्तान के इंटीरियर मिनिस्टर कहते हैं ये जीत तो इस्लाम की थी, जब इस प्रकार वकार क-, कहता है कि ये तो नमाज हमने बीच में पढ़ दिया, ये तो बड़ा अचीवमेंट हो गया, तो यहाँ के बड़े पत्रकार और जो लेफ्ट लिबरल है वो कहते हैं अरे don't take them seriously, आप पाकिस्तान के इंटीरियर मिनिस्टर को सीरियसली नहीं लो, मगर कुछ अनमार्क्ड ट्रोल्स जो इंडिया में हैं उनको आप सीरियसली ले लो। ये इंडिया की वॉइस है, वो पाकिस्तान का वॉइस नहीं है, मगर ये इंडिया की वॉइस है। और अभी आपने जो खुलासा किया कि ये पाकिस्तान से, पाकिस्तान से अधिकांश ट्रोल कर रहे थे लोग, ये इंडिया से नहीं पाकिस्तान से ट्रोल हो रहा था।
That's the point.
और दूसरी बात याद दिला दूं, मोहम्मद शमी का सबसे बड़ा ट्रोल कभी हुआ था तो वो इस्लामिस्ट फोर्सेस द्वारा तब हुआ था जब उनकी पत्नी ने बिंदी लगाया था और जब उनकी बिटिया ने गणेश पूजा में शिरकत की थी, गणेश पूजा में भाग लिया था। सबसे ज्यादा ये जो लोग आज मोहम्मद शमी मोहम्मद शमी हो रहे हैं, उस समय मोहम्मद शमी के पीछे हाथ धो के पड़ गए थे और उनको लाइफ का थ्रेट भी दे रहे थे जो इस्लामिस्ट फोर्सेस भारतवर्ष में रहते हैं। देखिए, किसी न किसी कीमत पे इनको पाकिस्तान को बचाना है। और अंत में यहां शादाब भाई ने मुझसे कुछ सवाल पूछे और देखिए अच्छा, अच्छा लगा कि मैं इनके शादाब भाई के घर जाऊंगा तो वो मुझे यज्ञ करने देंगे, वहां पूजा करने देंगे। मैं आपको याद दिलाऊं, जनता का रिपोर्टर नामक एक रिपोर्ट आती है, उसके रिफत जावेद जी ओनर हैं। रिफत जावेद ने अभी थोड़े दिन पहले ट्वीट किया था कि मुझे वो पुराने दिन याद आ गए जब मैं कलकत्ता में पढ़ा करता था और मेरे हिंदू साथी के घर में पढ़ने के लिए जाता था, तो मेरा हिंदू साथी जो है वो अपने सभी देवी देवताओं के फोटो को चादर से ढक दिया करता था ताकि मैं नमाज सुकून से पढ़ सकूं। वो असली भारत था। अब तो मोदी जी का भारत असली भारत नहीं है। बताइए, ये जो फीलिंग हमारी है कि हम अपने देवी देवताओं को चादर से ढक दे ताकि रिफत जावेद जो है वो नमाज अदा कर सके सुकून से एक हिंदू के घर में, मैं क्या रिफत जावेद के घर में जाकर यज्ञ कर सकता हूं? नहीं। अमीश भाई, ये ये वन वे ट्रैफिक सेकुलरिज्म का क्यों और कब तक चलेगा?
ठीक ठीक है,
ये नैरेटिव आखिर हम ये इस्लामोफोबिया इस्लामोफोबिया सुबह से शाम तक करते हैं।
Amish, can I respond?
जो हिंदू फोबिया यहां हो रहा है, उस हिंदू फोबिया पे बोलने का अधिकार हमें है या नहीं है?
ठीक है, जी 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 जी, शोएब जमाई इंतजार करें। शोएब जमाई, ये हिंदू फोबिया इज रियल.
Amish, नहीं नहीं नहीं, can I respond?
एक सेकंड शादाब, आप, अपनी टर्न पे बोलिएगा, मैडम भी इंतजार कर रही हैं, सुबुही खान जी भी इंतजार कर रही हैं, आप अपनी टर्न पे बोलिएगा।
देखिए सुन लीजिए, सुनिए,
शोएब जमाई जी,
ठीक है।
मैं जवाब दूं भाई, ये जब जब बीजेपी एम्बैरेसिंग सिचुएशन में आती है तब तब फर्जी टूल किट का प्रोपेगेंडा आप लेके आते हैं। क्या बीसीसीआई भी बेवकूफ़ है? बीसीसीआई ने सपोर्ट में यहाँ से ट्वीट किया मोहम्मद शमी के, सचिन तेंदुलकर ने किया, वीरेंद्र सहवाग ने किया, हरभजन सिंह ने किया। आपने राहुल गांधी का तो नाम ले लिया, युजवेंद्र चहल का नाम नहीं लिया, वेंकटेश प्रसाद का नाम नहीं लिया। ये सारे लोग क्या पाकिस्तान टूल किट से यहाँ से चलाते हैं क्या?
वेंकटेश प्रसाद ने क्या लिखा?
नहीं, वेंकटेश प्रसाद ने भी ट्वीट किया, वीरेंद्र सहवाग ने भी किया, सचिन तेंदुलकर ने सपोर्ट किया, और सबसे बड़ी बात कि बीसीसीआई ने सपोर्ट में ट्वीट किया है, जिसके सेक्रेटरी, जिसके सेक्रेटरी जो है अमित शाह के बेटे हैं जय शाह जी।
बिल्कुल किया, झूठ का प्रोपेगेंडा चलाया जा रहा था, झूठ का प्रोपेगेंडा चलाया जा रहा था, भारतीय खिलाड़ियों पर दबाव डाला गया, भारतीय।
आप क्या आधा अधूरा सच बोलते हैं और अपना एजेंडा चलाते हैं?
और मैं आपको मैं मैं आपको बताता हूं हुआ क्या है।
अच्छा, झूठ का प्रोपेगेंडा, सचिन तेंदुलकर, सचिन तेंदुलकर झूठ का प्रोपेगेंडा चला रहे हैं।
देखिए सही सवाल शोएब भाई, एक सेकंड शोएब भाई, आपने बिल्कुल वाजिब बात बोली, आज इस पर विस्तार से बात होनी चाहिए।
नहीं नहीं, मेरे को बीसीसीआई के बारे में जवाब दीजिए आप।
बीस ना ना बिल्कुल आप, अरे शोएब जी आप ही के पास हूं मैं, आप ही से सवाल ले रहा हूं, आप ही की बात को ऊपर रख रहा हूं।
बीसीसी हाँ जी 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 दीजिए जवाब।
शोएब जी, आपने बिल्कुल लाजमी बात बोली। I totally I I sir I totally agree with you कि देखिए बीसीसीआई ने भी कहा, सचिन तेंदुलकर ने भी कहा, विराट कोहली को भी कहना पड़ा।
हम्म,
आपको बताऊं मैं रियलिटी में हुआ क्या है,
जी
एक झूठ का प्रोपेगेंडा चलाया गया।
अच्छा बताइए।
मैंने इसको अपने पैकेज में दिखाया, भारत के तथाकथित बुद्धिजीवियों ने।
नहीं सर, ये कैसे आपको पता चल गया?
एक सेकंड, एक सेकंड सर, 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 सर आप सुन ले मेरी बात को।
आप तो इन्वेस्टिगेशन एजेंसी है, आपके पास सीबीआई है क्या?
शोएब, शोएब जी, शो, शोएब जी, ना ना, मेरे पास कोई सीबीआई नहीं है, मेरे पास कोई एफबीआई नहीं है।
नहीं नहीं, आपके पास सीबीआई है, आपके पास कोई इन्वेस्टिगेशन एजेंसी है, न्यूज़ 18 का अलग से कोई एजेंसी चल रहा है क्या जो आपने पता कर लिया जी फर्जी टूल किट का?
एक सेकंड, एक सेकंड, शोएब जमाई, शोएब जमाई सुन लेना, सुन ले शोएब जी, सुन ले, सुन ले, बात तो सुन ले पूरी मेरे भाई।
क्या बात करते हैं भाई साहब, इतना एविडेंट है। नहीं अमीश भाई मैं नहीं मानूंगा। अरे mohammed shami के इंस्टाग्राम पेज में आप चले जाइए, आपको दिख जाएगा कि कौन लोग उनको ट्रोल कर रहे थे।
आप मत मानिए, मुझे पता है आप तो नहीं मानते, आप, आप नहीं मानते, आप राम मंदिर को भी नहीं मानते थे, आप सीए को भी नहीं मानते थे, आप 370 को भी नहीं मानते थे, आप नहीं मानते थे 10,000 चीजों को।
क्या बात करते हैं भाई साहब, छोड़िए ना। जब जब बीजेपी एम्बैरेसिंग सिचुएशन में आती है, आप उसको बचाने के लिए फर्जी टूल किट का एजेंडा लेके आते हैं कि जी टूल किट पाकिस्तान से आया था।
आप, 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 आप बाबर, आपने बाबरी मस्जिद को माना, आपने औरंगजेब को माना, आपने दारा शिकोह को नहीं माना, आपने अब्दुल कलाम को नहीं माना, आप नहीं मानते कई चीजों को, लेकिन सत्य तो सुनना पड़ेगा ना।
नहीं नहीं आप छोड़िए, अरे बाबर तो, अरे छोड़िए ना, बाबर तो कैप्टन है, आप काहे के उसको घसीट रहे हैं?
थोड़ा कड़वा है लेकिन सुनना पड़ेगा।
छोड़िए, आप आप डेविएट मत कीजिए।
शोएब जी सुन लीजिए, कड़वा सत्य है, कड़वा सत्य है, कड़वा सत्य, बिल्कुल बिल्कुल।
मैंने एक सवाल पूछा कि बीसीसीआई क्यों सपोर्ट कर रही है mohammed shami को?
आप शोएब जी, आप ही की जवाब आप, अब आप बात तो सुनिए पूरी।
क्या बीसीसीआई भी पाकिस्तान के टूल किट से यहां से ए, वो गवर्न हो रही है? आप बताइए, इसमें सचिन तेंदुलकर पे आप तोहमत लगा रहे हैं?
अरे अब आप महाराज, महाराज, महा, ना ना ना, अरे okay, let me answer you, you are asking me Shoaib Jamai, you are asking me, you are blaming Sachin Tendulkar.
You are you are blaming Sachin Tendulkar, the god of cricket. आप सचिन Tendulkar को ब्लेम कर रहे हैं कि वो Pakistani handler से यहां से ए, ये गवर्न हो रहे हैं।
एक second Shoaib, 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 hold on, Shoaib hold on, Shoaib hold on, audio down करना पड़ेगा, मैं वो चाहता नहीं, आप वरिष्ठ आदमी है और आपकी बात, आप एक सेकंड बात सवाल बात तो सुन लीजिए।
क्या बात करते हैं? अरे भाई छोड़िए ना, सबको पता है। होल्ड डाउन नहीं
अगर आप लगातार बोलेंगे तो मैं अपना संवाद कैसे करूंगा? संवाद का मतलब तो यह है कि मैं आपकी भी सुन लूं, आप मेरी भी सुन लें, महत्वपूर्ण है ना ये तो।
जी,
शोएब भाई, मेरे कार्यक्रम में मुझे 40 सेकंड दे दीजिए, मैं आपसे निवेदन कर रहा हूं, ठीक है ना?
अरे मैं सुन रहा हूं आपकी
आपका वीडियो भी थोड़ा खराब हो रहा है। व्यूअर्स, अभी एक सवाल पूछा गया कि सचिन तेंदुलकर गलत है, सवाल पूछा गया बीसीसीआई गलत है, सवाल पूछा गया कि बाकी अनिल कुंबले ने भी ट्वीट किया, वेंकटेश प्रसाद का भी शोएब जी ने नाम लिया।
जी, बोलिए।
शोएब जी ने बिल्कुल सही कहा, शोएब जी आपने सही कहा कि इन सबने ट्वीट किया, लेकिन कौन गलत था कौन सही था आज मैं थोड़ा बताता हूं। मैंने अपनी रिपोर्ट में दिखाया कि इस देश के कुछ बुद्धिजीवियों ने, इस देश के कुछ लुटियंस गैंग के पत्रकारों ने, इस देश के कुछ उन तथाकथित लोगों ने जिनको हर विषय में भारत पर सवाल खड़ा करने होते हैं, भारत के विचार पर सवाल खड़ा करने होते हैं, भारत के सौहार्द पर सवाल खड़ा करने होते हैं, उन्होंने ट्वीट किया, उन्होंने दबाव बनाया, विराट कोहली को टैग किया, क्रिकेटर्स को टैग किया कि आप कुछ नहीं बोलेंगे, इतना कुछ हो रहा है। मैं लबोलब पूरी घटना का आपको बता रहा हूं और आप ट्विटर पे जाकर, आप फेसबुक पे जाकर देख सकते हैं, दबाव बनाया गया कि आप कुछ नहीं बोलेंगे। ये देखिए कैसे ट्रोल किया जा रहा है। एक माहौल बनाया गया, जिसे कहते हैं एक माहौल बनाया गया जिसमें कहा गया कि शमी इकलौता क्रिकेटर जो मुसलमान है भारतीय क्रिकेट टीम के अंदर, उसको टारगेट किया जा रहा है। कोई कुछ नहीं बोलेगा। दबाव में एक से लेकर दस तक लोग आए। जरूरी नहीं है कि अगर दस लोग कह रहे हो तो वो सत्य है, अगर वो बड़े लोग भी कह रहे हैं, इतनी Amish Devgan हिम्मत रखता है, इतनी हिम्मत ये देश रखता है कि उनको, उन्होंने जल्दबाजी में ट्वीट करे। हां सचिन तेंदुलकर ने, हां वेंकटेश प्रसाद ने, हां बीसीसीआई ने जल्दबाजी में ट्वीट करे। उनने, उन्होंने यह जरूरी नहीं समझा पता लगाना कि ट्रोलिंग कहां से हुई है। पाकिस्तान से ट्रोलिंग हो रही थी। This is known as pressure tactics. ये प्रेशर टैक्टिक्स थे जिसमें हर किसी ने ट्वीट किया। मुझे बताइए ना किसने कहा? क्या आपके व्यूअर्स, मैं आपसे पूछता हूं, आप मानसिकता को सोचिए, आप ज्यादा बड़े हैं, शोएब जमाई, संबित पात्रा, सुबुही खान सबसे ज्यादा बड़े हैं। मैं आपसे डायरेक्ट संवाद कर रहा हूं। क्या आपने अपने घरों में, आपके बच्चे ने, आपकी बहन ने, आपकी मां ने, आपके पिता ने, आपकी धर्मपत्नी ने, आपके दोस्तों ने, आपके भाई ने सोचा कि भारतीय क्रिकेट टीम जब मैच हारी तो मोहम्मद शमी के कारण हारी? यकीन मानिए, सोचा कि वो मुसलमान है? सोचा? जवाब है नहीं, जवाब है नहीं। अरे आपने तो तब भी कुछ नहीं सोचा होगा जब बांग्लादेश में मंदिर टूटे कि ये क्यों टूट रहे हैं। आपको लगा सामान्य टूट गए, टूट गए। लेकिन आज जब मैं ये पूरी वाक्य आपको बता रहा हूं तो आपकी थोड़ी आंखें खुल रही होंगी, क्योंकि आपको फर्क नहीं पड़ता। इस देश को, यह देश अभी से नहीं, कोई उन्नीस सौ सैंतालीस से आजाद हुआ तो यह इतिहास है भारत का। भारत का इतिहास आदिकाल से है, प्रभु श्री राम से भारत का इतिहास है। तो भारत में यह सहनशीलता है ऑटोमेटिक। क्यों पाकिस्तान में हिंदू नहीं रह पाए? क्योंकि वहां पे सहनशीलता नहीं थी। क्यों अफगानिस्तान में कोई हिंदू सिख नहीं बच रहा? क्यों पाकिस्तान में कोई हिंदू सिख नहीं बच रहा? क्योंकि सहनशीलता नहीं है। क्यों कुवैत में, क्यों इराक में, क्यों ईरान में हिंदू नहीं रहते? सच्चाई सबको मालूम है, लेकिन कोई सच्चाई बोलना नहीं चाहता। लेकिन tonight I want to bell the cat, I want to say it कि इस देश के अंदर कुछ लोगों ने झूठ का प्रोपेगेंडा चलाया है, साल दर साल, दशक दर दशक चलाया है। और शोएब जमाई आप सही थे, इन सब ने ट्वीट किया, लेकिन मैं कहना चाहता हूं गलत किया, गलत किया, वो गलत था, वो झूठ के प्रोपेगेंडा के प्रेशर में था। मोहम्मद शमी को किसी ने ट्वीट नहीं किया। और क्यों नहीं वकार यूनिस पे बोला गया? क्यों नहीं तमाम क्रिकेटर्स ने वकार यूनिस पे बोला, जिसने बोला कि मेरे लिए सबसे ज्यादा गर्व की बात थी। सोचिए ये क्या बात थी, सबसे ज्यादा गर्व की बात यह थी, परफॉर्मेंस नहीं क्रिकेट की, हिंदुओं के सामने नमाज पढ़ी गई, सबसे बड़ी परफॉर्मेंस थी।
सुबुही खान, वकार यूनिस जब बोलते हैं तो बुरा नहीं लगता, लेकिन मोहम्मद शमी के बारे में सब गाना गाना चाहते हैं।
जी जी अमीश, मैं पूरी डिबेट में नहीं बोली, प्लीज कुछ सेकंड्स दे दीजिएगा। मैं अभी कटिहार होकर आई हूं, बिहार, वहां से जस्ट 60 किलोमीटर दूर है बांग्लादेश। वो बांग्लादेश जहां पर 21वीं सदी में खुल्लम खुल्ला मंदिर विध्वंस हो रहे हैं, हिंदू भाई बहनों का नरसंहार हो रहा है। बांग्लादेश से बंगाल होते हुए बिहार में कटिहार तक पूरी एक बेल्ट है जिसमें घुसपैठिए बसा दिए गए हैं, भारत में एंटर कर गए हैं। राष्ट्रीय सुरक्षा को कितना बड़ा खतरा है। लेकिन हम डिबेट उस बात पे नहीं कर रहे हैं, हम डिबेट इस बात पे कर रहे हैं कि मोहम्मद शमी को ट्रोल क्यों कर दिया कुछ चंद लोगों ने। ये बहुत दुखद स्थिति है अमीश, ये नैरेटिव इस देश में टूटना बहुत जरूरी है अमीश। वो देश जो इस्लाम के नाम पे खंडित किया गया, उस देश में जिसमें इस्लाम के नाम पर चालीस हजार से ज्यादा मंदिर विध्वंस विकृत हुए, बहन बेटियों के साथ दुष्कर्म हुआ, मास रेप मर्डर स्लॉटर हुए, उस देश में education minister Maulana Azad, MC Chagla, Humayun Kabir रहे हैं। उस देश में राष्ट्रपति जाकिर हुसैन, फखरुद्दीन अली अहमद, एपीजे कलाम रहे हैं। उस देश में chief justice justice Mohammad Hidayatullah, justice Mirza Hamidullah Baig, justice A M Ahmadi, justice Altamas Kabir रहे हैं। मोहम्मद अजहरुद्दीन ने सालों तक इंडियन क्रिकेट टीम को लीड किया है। बॉलीवुड में खान्स ने पूरा अपना एक आधिपत्य स्थापित किया और हिंदू भाई बहन पूरे प्रेम और विश्वास के साथ उनकी पिक्चर देखने जाते थे। इन लोगों को शर्म नहीं आती है ये कहते हुए कि भारत में मुसलमान के साथ बुरा होता है। अमीश मुझे प्लीज कुछ सेकंड्स दे दें, बीच में ना बोले, बीच में मत बोलिए, मैं किसी के बीच में नहीं बोली, बात सुनिए पूरी।
बिल्कुल शाहरुख खान के साथ जो हो रहा है, आर्यन खान के साथ जो हो रहा है, बिल्कुल बहुत
मैं अमीश आज भारत के हर मुसलमान को यह मैसेज देना चाहती हूं कि ये लोग तो यहां पर बैठ के अपनी राजनीति कर रहे हैं, इन्हें तो मुसलमान वोट के नाम पे अपनी पार्टी स्थापित करनी है, इस्लामिक स्टेट की एक वैचारिक अनुकूलता बना के फाइनल इस्लामिक स्टेट की कॉल करके देश का विभाजन करना है। लेकिन जो क्लूलेस मुसलमान है, जो देशभक्त मुसलमान है, जो भारत को अपनी मातृभूमि मानता है, वो क्यों आता है इनकी बातों में? वो क्यों इमोशनल होता है? वो क्यों नहीं सोचता कि इस देश में पंथ की नहीं चरित्र की पूजा की जाती है? हम श्री राम श्री कृष्ण को किसी पंथ के कारण नहीं मानते
जी
अमीश जी मुझे जवाब देने दीजिए,
हैं, उनके चरित्र के कारण मानते हैं।
ठीक है, शोएब शोएब जमाई जवाब देंगे। शोएब जमाई कुछ कहना चाह रहे हैं,
भारत धर्म से
अमीश जी मुझे
then Sambit
चलता है,
जवाब।
Patra, then Sambit Patra.
रिलीजन से नहीं चलता। झूठ फैलाना बंद करिए इस देश में।
Okay Shoaib,
Amish ji, after your long speech and Subi Khan long speech, मैंने कोई इंटरप्ट नहीं किया, मुझे प्लीज एक मिनट दीजिएगा, इंटरप्ट मत कीजिएगा। आप कहते हैं कि मोहम्मद शमी पे चर्चा नहीं हो, मैं भी नहीं चाहता हूं मोहम्मद शमी पे चर्चा हो, मोहम्मद शमी को खुद फर्क नहीं पड़ा हो। चलिए ना चर्चा करते हैं हम इन नफरत को छोड़ करके देश के युवाओं पे, उनके करियर के अनसर्टेनिटी पे चर्चा करते हैं कि जब इस देश में हजार नौकरी जाती है तो 990 हिंदुओं को नौकरी जाती है, जब हजार बिजनेसमैन बर्बाद होता है तो 990 हिंदू बिजनेसमैन बर्बाद होते हैं। हिंदू बच्चों का भी करियर तबाह हो रहा है, मुसलमान बच्चों का भी करियर तबाह हो रहा है। मेरा अपना कलीग जो पीएचडी किया, मेरे साथ उन्होंने पीएचडी किया साहब, वो डी ग्रेड नौकरी करने के लिए तैयार है और पांच हजार की नौकरी पर सेंट्रल यूनिवर्सिटी ऑफ कश्मीर में नौकरी कर रहा है। पीएचडी किया हुआ सर आदमी पांच हजार की नौकरी करेगा, ये सर्टिनिटी, ये फ्यूचर है हमारे युवाओं का। छोड़िए ना, मैं मुस्लिम चिंतक हटाइए मेरी लबादे को, मैं पॉलिटिक्स से दूर हट के बात करता हूं। आज युवाओं पे चर्चा कीजिए, महंगाई पे कीजिए, उनके फ्यूचर पे कीजिए, छोड़ दीजिए नफरत का जवाब नफरत से नहीं देंगे।
देखिए अब आप अब आप महंगाई पर आ गए, अब आप युवाओं के फ्यूचर पे आ गए।
गोली मारिए मोहम्मद शमी के यहाँ से, ट्रोलर्स को यहाँ से, हमको नहीं मतलब है।
कल तक आप कल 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 तक आप मोहम्मद शमी पर थे, अब आपको युवाओं पे बात करनी है, अब आपको नौकरी पे बात करनी है, कुछ देर में आपको गाड़ी पे बात करनी होगी, थोड़ी देर में आपको टेस्ला पे बात करनी होगी, थोड़ी देर में आपको थोड़ी देर में आपको मोटरसाइकिल पे बात करनी होगी।
आप चर्चा तो कीजिए, लेकिन आप चर्चा करते हैं हिंदू मुस्लिम पे, आप चर्चा करते हैं हिंदू हिंदू फोबिया, मुस्लिम फोबिया। अरे कौन सा हिंदू आपको इकट्ठा करना है? कांग्रेस का हिंदू बीजेपी के साथ नहीं है, समाजवादी पार्टी का हिंदू आपकी विचारधारा से समर्थन नहीं रखता, टीएमसी का हिंदू आपके समर्थन नहीं करता, अरे शिवसेना का भी हिंदू आपका समर्थन नहीं करता।
देखिए जो विषय है वही रहेगा। नहीं नहीं जी ना ना, अब बिल्कुल ये भी देश का वर्तमान है, जिसमें ये भी देश का वर्तमान है जहां पर पाकिस्तान के मैच जीतने पर पटाखे चलाए जाते हैं।
किस हिंदू हिंदू की बात करते हैं? युवाओं की बात कीजिए आप, आप देश के फ्यूचर की बात कीजिए, देश के फ्यूचर की बात कीजिए, महंगाई की बात कीजिए, जो करियर अनसर्टेन है।
ये भी देश का वर्तमान है जब वकार यूनिस कहता है कि हिंदुओं के बीच में मैंने नमाज पढ़ी, आप लोग चुप बैठते हैं।
अरे हम भी युवा हैं, मैं भी अपने छोटे से शहर से, छोटे से गांव से एक सपना लेके आया था, यार क्या कर रहे हो?
कमाल की बात है। अब आपके पास फैक्ट्स खत्म हो गए तो अब आप इस पर चर्चा भी नहीं करना चाहते। संबित पात्रा, मैं अरे मैं तो वही कर रहा हूं, मैं तो वही कर रहा हूं जो आप चाहते हैं, मैं तो वही कर रहा हूं जो आप चाहते हैं।
हम तो राजनीति में हैं इसलिए बन गए बड़े, लेकिन जो युवा छोटे छोटे सपने लेकर के आए उनका करियर यार डार्क हो रहा है, कब बात करोगे उस पर?
आप बात कर रहे थे ना मोहम्मद शमी की, ओवैसी साहब ने बात करी ना मोहम्मद शमी की, तो मैं तो मोहम्मद शमी की बात कर रहा हूं, अब आप उससे भागना चाहते हैं।
इतनी हजारों हजार नौकरियां चल गई, उन पे कब बात करोगे आप? बताओ ना Amish Devgan, आप इतने बड़े एंकर हैं, करोड़ों लोग आपको सुनते हैं अमीश भाई, आपकी जिम्मेदारी नहीं है?
संबित पात्रा, संबित पात्रा एक एक करके, अब आपने बोला आपको एक मिनट देना चाहिए था, मैंने एक मिनट तीस सेकंड दिया।
आप बताइए।
Sambit Patra fifty seconds, make your point, fifty seconds, make your point.
हाँ, इनकी
Sambit Patra,
देखिए, मुझे एक बात समझ में नहीं आ रहा है। चलिए, इनके पीएचडी मित्र को अच्छी नौकरी नहीं मिली, चलिए हो सकता है बहुत सारे युवाओं को अच्छी मन मुताबिक नौकरी नहीं मिल रही हो, हो सकता है महंगाई बढ़ गई हो, मगर इनमें से कोई भी विषय वो एक्सक्यूज नहीं बन सकता है कि आप पाकिस्तान के लिए ताली बजाना शुरू कर दो, पाकिस्तान के लिए आतिशबाजी शुरू कर दो। ये तो बहुत कम में बिकना हो जाएगा। आपके देश में महंगाई बढ़ जाएगी तो आप पाकिस्तान के ताली बजाना शुरू कर दोगे। आपके देश में दो लोगों को नौकरी नहीं मिलेगी तो आप, आप पाकिस्तान के लिए आतिशबाजी शुरू कर दोगे। ये जो पॉलिसी है ना, देखिए कल से मैं कई लोगों के साथ, माजिद हैदरी इत्यादि के साथ बैठ रहा हूं, ये लोग, इन लोगों का कहना है इंडिया की पॉलिसी इतनी खराब है, हम क्या करें, हम हमारे तो इंडिया हमारी जो पॉलिसी है कश्मीर में उसके कारण से हमें और कोई उपाय नहीं है, हम तो वहां आतिशबाजी करेंगे। उस हिसाब से तो कश्मीरी पंडितों के ऊपर जो जुर्म हुआ है, कश्मीरी हिंदुओं के ऊपर जो जुर्म हुआ है, उनको तो कब से ये देश त्याग देना चाहिए था। वो तो माउंट एवरेस्ट, अगर ये पत्थरबाजी कर सकते हैं तो तो उनको माउंट एवरेस्ट उठा लेना चाहिए था कश्मीरी हिंदुओं को। कितने कश्मीरी हिंदुओं ने पत्थरबाजी शुरू कर दी, कितने कश्मीरी हिंदुओं ने जो है वो ए के फोर्टी सेवन उठा लिया, एक उदाहरण दे सकते हैं। और अभी जब शो शुरू हुआ तो माजिद हैदरी कह रहे थे कि आ, हंगामा है क्यों बरपा, थोड़ी सी आतिशबाजी तो की है। इनके हिसाब से तो थोड़ी सी पत्थरबाजी होती है, बच्चों ने पत्थरबाजी तो की है, हंगामा क्यों बरपा है। अरे वो बुरहान वानी हेडमास्टर का ही तो बेटा है, हंगामा क्यों बरपा है। अरे छोटे छोटे भटके हुए बच्चे हैं, बंदूक ही तो उठा लिया है, हंगामा क्यों बरपा है। इनके हिसाब से मनुष्य जीवन, बंदूक, पत्थर, इनकी तो कोई औकात और हिम्मत ही नहीं होती है। ये सब तो ऐसे ही होते हैं, छोटे छोटे बच्चे उठा लेते हैं। यही तो हम कह रहे हैं, अगर इस देश के कल्चर में बच्चों के हाथ में ए के फोर्टी सेवन आ जाएगा, अगर इस देश के हाथ कल्चर में बच्चों के हाथ में पत्थरबाजी करने के लिए आप पत्थर दे देंगे और इस देश के कल्चर में पाकिस्तान के लिए ताली बजाना और आतिशबाजी छोटी सी बात रहेगी, तो अमीश भाई यह देश सुरक्षित नहीं रहेगा, यह
अमीश भाई मैं जवाब देना चाहता
देखिए, मैं तो I will not mince my word, इस
देश खत्म हो जाएगा।
अमीश भाई मैं तीस सेकंड चाहता हूं केवल।
देश में छोटे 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 से पॉकेट्स बन गए हैं जहां पर इस तरह का माहौल बनाया जा रहा है।
अमीश भाई मुझे तीस सेकंड दे दें।
लेकिन ये अच्छा हुआ कि भारत पाकिस्तान का मैच हो गया और उसके बाद ये आतिशबाजी हो गई। हालांकि ये ट्विटर पे चल रहा था, फेसबुक पे चल रहा था कि आ, भारतीय इंटेलिजेंस एजेंसियां इतने गद्दारों को नहीं ढूंढ सकती जितना आतिशबाजी ने ढूंढ लिया है। बोलिए बोलिए, हंगामा क्यों है बरपा, आतिशबाजी तो की है।
अमीश भाई देखें देखें अमीश भाई, सबसे पहले बाबर आजम या केट विंसलेट के लिए आतिशबाजी करने का अधिकार मुझे देश का संविधान देता है, पहली बात। अब अगर पाकिस्तान हमारा इतना बड़ा दुश्मन है तो मैं संबित पात्रा जी से कहता हूं कि हमारी सरकार ने पाकिस्तान के साथ मैच लड़ा क्यों?
किस चीज के लिए?
क्या पाकिस्तान के साथ मैच मेरी देश की आन बान और शान से बड़ा था? अरे लानत मारता मैं उस मैच पे जिससे मेरी देश की शान पे आन आंच आए।
अच्छा, एक बात बोल दीजिए, बता दीजिए।
संबित पात्रा जी आज देश से माफी मांगे, बंद कीजिए ड्रामा। सब इनके फसाद की जड़ इनकी पॉलिसी है।
चलिए
इनने क्यों खेलने दिया मैच पाकिस्तान के साथ? माफी मांगी आज देश से डॉक्टर संबित पात्रा।
चलिए
मैं आज राष्ट्रवादी आपसे माफी नहीं बोल
चलिए, अभी माफी
अच्छा,
रहा
मांगता हूं, अभी माफी मांगता
राष्ट्रवादी जी, राष्ट्रवादी जी,
क्षमा मांगिए देश से। शत्रु के साथ मैच खेलते हैं आप, हाँ, जो इस देश को खून खून छुरा घूमता है उसके साथ आप मैच खेलते हैं। अरे शर्म आनी चाहिए आपको। आप आज माफी मांगिए देश से। बहुत हो चुका आपका
अच्छा
हूं। अमीश जी थोड़ा वक्त दीजिए, मुझे शर्माना भी है।
ड्रामा।
जी संबित,
नहीं, बहुत हो चुका आपका ड्रामा। राष्ट्रवाद का ड्रामा करते हैं आप लोग। एक शत्रु देश के साथ आप मैच खेलते हैं, आपको थोड़ी शर्म आती है?
अरे भैया मैं शर्मा रहा हूं, मुझे वक्त तो दो। अमीश भाई जरा इनको साइड हटाना, मैं शर्माऊंगा कैसे, फिर माफी कैसे मांगूंगा?
जो देश, जो दुश्मन देश इस देश को खूनो खून करता है, हाँ, उस देश के साथ आप मैच खेलते हैं
अभी माफी मांगने दो ना मुझे। ठीक है ठीक है ठीक है, ये जरा, अरे अमीश भाई जरा हैदरी भाई को साइड करो तो।
और फिर आप हमें बताएंगे मुसलमान इसको पाकिस्तान भेजो।
अच्छा हैदरी
मैं कैसे बोलूंगा, ये नॉन स्टॉप
अरे मैं आतिशबाजी करूंगा जिससे फायरिंग
जी, अच्छा एक एक सेकंड, समित
चिल्लाते रहते हैं।
तेरी बंद होगी।
समित हैदरी से एक सवाल है मेरा।
आप क्यों लड़ाई लड़ेगी मैच उसके साथ, दुश्मन के साथ?
सर हैदरी, हैदरी जी, समित मैं आपको मौका दे रहा हूं, मुझे 10 सेकंड दे दीजिए। हैदरी जी 10 सेकंड में जवाब दीजिए। वकार यूनिस ने जो ये बोला कि हिंदुओं के सामने नमाज पढ़ना आ, सबसे सुखद पल था मेरे लिए, ये सही था?
हाँ जी, हाँ जी,
कमेंटेटर ने, पाकिस्तानी ने बोला ये कुफ्र किया है।
देखिए बेचारे वकार यूनिस की बात नहीं, वो सरकार नहीं चलाता, हम अपनी सरकार से सवाल पूछेंगे, आप बेचारे वकार यूनिस चला रहे हैं।
कमाल है, कमाल है, बहुत बढ़िया, सब पता लग गया। अब इससे ज्यादा कुछ कहने की जरूरत नहीं है, सब पता लग गया कौन कहां खड़ा है, कौन किसके साथ है, सब पता लग रहा है ना सर।
आ, मैं जवाब दे दूं?
मैं तो अपने देश के साथ खड़ा हूं, मैं तो राष्ट्रवादी हूं, देश के साथ खड़ा हूं।
संबित पात्रा, हाँ बहुत अच्छा है सर, बहुत ऐसे ऐ, ऐसे ही ऐसे ही आप खड़े होते रहिए, बिल्कुल देश भी जान रहा है, पब्लिक भी जान रही है। जैसे कादर खान एक फिल्म में खड़ा होता था अपने मालिक के साथ, माफ करिए जॉनी लीवर खड़ा होता था कादर खान के साथ, वैसे ही आप देश के साथ खड़े हैं, बहुत बढ़िया। संबित पात्रा
चलिए अब मैं बता लूं, धन्यवाद।
जी,
देखिए अमीश भाई, ये कल से एक नैरेटिव कुछ लोग पूछ रहे हैं, फ्लोट कर रहे हैं कि मैच क्यों खेल दिया, सारी गड़बड़ी उस मैच के खेलने में हो गई। देखिए मैच खेलेंगे, अगर बाई चांस इंडिया पाकिस्तान का मैच हो जाएगा तो आप पाकिस्तान के लिए ताली बजाएंगे। ये तो कमाल का लॉजिक है कि आप अगर मैच खेलेंगे तो हम बाबा पाकिस्तान करेंगे, आप अगर मैच खेलेंगे तो हम पाकिस्तान की पैरवी करेंगे। और आपने अमीश भाई बिल्कुल सही कहा, ये तो थैंक्स टू मैच, मतलब बिना बिना मैच के तो हमें पता ही नहीं चलता कि कौन क्या है। अब देखिए आप याद करें अमीश भाई, जब कलकत्ता का चुनाव चल रहा था, बंगाल का चुनाव चल रहा था, एक विधायक, एक चुने हुए विधायक ने भाषण में कहा था कि हम तो इतनी संख्या में हैं कि हम अगर इकट्ठे हो जाएं तो हिंदुस्तान के अंदर तीन पाकिस्तान हो जाएगा। वो टीएमसी का विधायक था, आपको याद होगा ना, कि अगर हम इकट्ठे हो जाएं तो हिंदुस्तान के अंदर हम तीन पाकिस्तान
सही बात है।
डॉक्टर संबित पात्रा जी, पाकिस्तान के प्रति हमारी पॉलिसी क्या है?
बना देंगे। और एक विधायक और था, बॉबी हकीम, इनकी
क्या पाकिस्तान हमारा
मंत्री, विधायक नहीं मंत्री भी। एक सेकंड, एक
इनकी इनकी
शत्रु है या दोस्त है या
second, audio audio down, audio down, let him complete, let him complete, then Shadab Chauhan, Shadab Chauhan भी कुछ कहना चाहते हैं फिर बोलिए।
इनकी आवाज जरा कम करिए, इनकी इनकी आवाज कम करिए
वो सिर्फ फवाद जिस हकीम की आप बात कर रहे हो वो मंत्री भी है,
और या और याद करिए, नहीं नहीं वो तो मंत्री भी था, नहीं नहीं ये तो हकीम तो अलग है।
फिरहाद हकीम।
अभी अभी बॉबी हकीम का तो मैं स्टेटमेंट पढ़ूंगा, ये बॉबी हकीम नहीं था जिसने कहा था कि तीन पाकिस्तान हो जाएंगे।
अच्छा जी जी,
बॉबी हकीम ने तो अपने चुनाव के समय पत्रकार को कहा था, देखो मैं यहां से चुनाव लड़ता हूं, ये मिनी पाकिस्तान है, मैं मिनी पाकिस्तान से जीत के आता हूं।
मिनी पाकिस्तान
बड़े गर्व से उसने कहा था ये मिनी पाकिस्तान है। आपको क्या लगता है मैंने मैंने यूं ही कहा कि देश के अंदर कुछ ट्रोजन हॉर्स हैं? और अमीश भाई ये बहुत चिंता का विषय, मैच मैच शुक्र है ये मैच हो गया, मैच हो गया तो कम से कम पता तो चल गया कि कौन कौन देश के साथ खड़े हैं, कौन देश के
जी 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 जी, शदाब चौहान, शदाब चौहान, शदाब चौहान, शदाब चौहान कहना चाहते हैं। शदाब जी, शदाब जी,
बात करो, उनके फ्यूचर पे बात करो,
साथ नहीं है।
हाँ हाँ
देश के ज्वलंत मुद्दे पे बात करो,
शदाब चौहान, शदाब चौहान,
संबित जी सुनिए, हाँ
जीडीपी पे बात करो, महंगाई पे
आपके फ्यूचर में
स, अरे सुन लीजिए,
बात करो।
बात करेंगे शोएब भाई, आपके फ्यूचर में बात करेंगे अभी,
अरे सुनिए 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 संबित जी,
पीछे छिप गए।
इसके बाद सिर्फ आपके फ्यूचर की बात करेंगे।
अरे छोड़िए, हाँ
शदाब चौहान
बिल्कुल सम, संबित, हाँ, संबित ने कहा कि इस मैच से पता चल गया कि कौन देशभक्त है कौन देशद्रोही है। मेरे भाई, खेल में नफरत को मत डालिए। इस हिंदुस्तान में करोड़ों लोग रोनाल्डो के सपोर्टर हैं, क्या सबके सब देशद्रोही हो गए? दूसरी बात यह है कि इस देश का हर मुसलमान देशभक्त है और जो मुसलमान पे शक करता है वो सबसे बड़ा गद्दार है, सबसे बड़ा गद्दार है।
रोनाल्डो को कहां कंपेयर कर रहे हो पाकिस्तान के साथ?
संबित, बीच में इंटरप्ट मत कीजिए, मैं रिक्वेस्ट कर रहा हूं आपसे, आपके बीच में मैं नहीं बोला था, मुझे कंप्लीट करने दीजिए। हिंदुस्तान के मुसलमानों का बार बार टेस्ट मत लीजिए और ना हम आपको ये टेस्ट देंगे कि हम देशभक्त हैं या नहीं है।
अरे कौन ले रहा है?
मैच हो गया, मैच में, मैच में कौन किस खिलाड़ी को सपोर्ट करता है ये उनको तय करनी चाहिए, लेकिन जिन्होंने शमी के खिलाफ ट्रोलिंग की उनके खिलाफ कितनों के खिलाफ यूएपीए लगा।
अरे कमाल की बात करते हैं आप, भारत पाकिस्तान में पाकिस्तान को आप सपोर्ट कर देंगे, आप बोलेंगे ये हमारा राइट है।
नहीं आ,
अरे कमाल की बात है, किस बात का राइट है ये?
नहीं पाकिस्तान नहीं नहीं पाकिस्तान से हमारा कोई मतलब नहीं, पाकिस्तान नहीं, पाकिस्तान
ना ना मैं पूछता हूं जी, किस बात का राइट है? भारत पाकिस्तान का मैच होगा, हम पाकिस्तान को सपोर्ट करेंगे, हमारा राइट है। अरे अगर पाकिस्तान को सपोर्ट करें तो निकले पाकिस्तान, वो लोग जिनको पाकिस्तान के लिए पटाखे चलाने हैं वो पाकिस्तान निकले।
नहीं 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 कोई कोई सपोर्ट नहीं। पहली, अरे सुनिए सुनिए पहली बात, बिल्कुल, अरे सुन तो लीजिए।
मैं बोलता हूं संबित इज मिन्सिंग वर्ड्स, भैया सीधी सी बात है, भारत में रहोगे तो भारत का गाना पड़ेगा, भारत का गाना पड़ेगा। कमाल की बात करते हो आप लोग, कमाल की बात करते हो। सऊदी अरब, सऊदी अरब में रह के सपोर्ट कर सकते हो आप भारत के क्या किसी खेल में? जवाब है नहीं। पाकिस्तान में रह के भारत के लिए कोई पटाखे चला सकता है? जवाब है नहीं। अरे और तो और, अमेरिका और कनाडा का मैच हो तो अमेरिका में रह के कोई कनाडा की सपोर्ट कर देगा क्या? आप लोग मतलब हद को भी पार कर रहे हो और जो पाकिस्तान को सपोर्ट कर रहे हो उनको जायज ठहरा रहे हो और शमी के बारे में बोल रहे हो, वकार यूनिस के बारे में चुप हो। ये हिंदू फोबिया है। People start tweeting it, tweet करिए। बैक, आप देख रहे हैं आर पार। इंटरेस्टिंग बात यह है कि भारत और पाकिस्तान का मैच हुआ, पाकिस्तान जीता तो कुछ लोगों ने खुशी मनाई, लेकिन पाकिस्तान और न्यूजीलैंड का मैच हुआ, पाकिस्तान जीता उस मैच को, तब किसी ने खुशी नहीं मनाई। मतलब बिल्कुल साफ है, जो ना समझे उसके लिए क्या बोला जाए। शोएब जमाई बोलिए, न्यूजीलैंड से कल पाकिस्तान जीता, क्यों नहीं पटाखे चले? शोएब जमाई बोलिए, आपके माइक में कुछ इशू है, मैं वापस आपका रुख करूंगा। शोएब, आपको मेरी आवाज मिल रही है? लगता है ऑडियो आपका मेरे तक नहीं आ रहा, आपका ऑडियो मेरे तक नहीं आ रहा। शोएब बोलिए, अब आपका ऑडियो आ रहा है, बोलिए बोलिए।
हेलो हेलो जी, आ रही आवाज सर मेरी?
बिल्कुल आ रही है।
जी जी, मैंने कहा कि अमीश जी, अगर ये पाकिस्तान का एजेंडा है टूल किट, तो आज आज ही के आज आप जय शाह जी को टैग करके एक ट्वीट कीजिए कि आप लोग और आपकी बीसीसीआई पाकिस्तान के टूल किट के सहारे गवर्न हो रही है, आप उनके खिलाफ कर लीजिए ट्वीट। मुझे उम्मीद है कि कल भी आप एंकर रहेंगे। Point number one. Point number two ये है कि आपने कहा कि मैं और आपसे कोई विचारधारा यहाँ से आप, मैं नहीं मानता हूं बात। सर, गोडसे और नेहरू और गांधी की विचारधारा एक साथ नहीं हो सकती।
गोडसे नेहरू की बात ही नहीं है, ये तो भारत पाकिस्तान की बात है,
जिस दिन मेरी विचारधारा और अम्मी संबित पात्रा की विचारधारा एक हो जाए, वो नहीं नहीं, जिस दिन विचारधारा एक हो जाए मुझे अंदर झांक के देखना पड़ेगा कि, कि मैं अपनी विचारधारा से समझौता तो नहीं कर लिया।
भारत की बात है, इसमें गोडसे, इसमें गोडसे कहां से आ गया? ये जिन्ना, ये जिन्ना और गांधी की बात है।
तीसरी बात, नहीं नहीं नहीं, यहाँ पे गोडसे और गांधी की विचारधारा का टकराव है इस देश के अंदर, जिन्नावादी कोई नहीं है इस देश के अंदर।
नहीं, कैसे पटाखे जलाने वाले किस विचारधारा के हैं?
आप इस बात को समझ लीजिए।
वो जो पटाखे जलाई वो तो जिन्ना वाली विचारधारा के हैं।
हमेशा गांधी और एक तरफ गांधी की विचारधारा होगी, दूसरी तरफ गोडसे की विचारधारा होगी।
उनका ना ना पटाखे जिन्होंने जलाए वो तो जिन्ना वाली विचारधारा के, और आपने बोला कि तुम बीसीसीआई से जय शाह से सवाल पूछना पूछ लिया करो।
अब मुझे फक्र है, जिस दिन मेरी विचारधारा आपकी विचारधारा से मैच कर गई, मैं शोएब जमई नहीं रहूंगा।
मैंने तो बोला क्लियरली कि बीसीसीआई ने गलत किया, सुनाई नहीं दिया क्या?
मुझे अपने अंतरात्मा में झांक के देखना पड़ेगा कि मैं कहीं बदल तो नहीं गया, मैं बिक तो नहीं गया, मेरा ईमान तो नहीं बिक गया।
और बोल रहा हूं कल भी, आज भी हूं, कल भी रहूंगा यहां पर।
इसलिए आप चिंता मत कीजिए, जिंदगी में कभी भी मेरी विचारधारा और आपकी विचारधारा एक साथ नहीं होगी,
ना ना, ईमान तो उनका बिका है, ईमान तो उनका बिका है जो भारत की खाके पाकिस्तान की गाते हैं।
नहीं।
ईमान तो उनका बिक चुका है, ईमान तो उनका बिक चुका है, ईमान तो उनका बिक चुका है जिनको, जिनको शर्म नहीं आती।
लेकिन आप इस बात को समझ लीजिए कि जो मैंने मुद्दा उठाया था उस मुद्दे से संबित पात्रा पीछे भाग गए।
जब वकार यूनिस, जब वकार यूनिस कहता है कि मेरे लिए सबसे ज्यादा खुश होने वाला पल था जब हिंदुओं के सामने रिजवान ने नमाज पढ़ी, किसी की कान पे जू नहीं रहेंगी, जू रहेंगी नहीं चाहिए।
संबित पात्रा ने कहा कि युवाओं को नौकरी नहीं मिल रही, कोई बात नहीं है, महंगाई कोई बात नहीं है इसके लिए, संबित जी के लिए महंगाई कोई बात नहीं है, युवाओं को फ्यूचर कोई बात नहीं, लेकिन हिंदू मुस्लिम बहुत बड़ी बात है, पाकिस्तान अब बहुत बड़ी बात है।
हाँ बिल्कुल, संबित पात्रा, संबित पात्रा, संबित पात्रा, संबित पात्रा, ट्वेंटी सेकेंड्स।
अरे कैसी बात कर रहे हैं
जी।
हाँ, आपके फ्यूचर की बात करूंगा, आपके फ्यूचर की बात
आप, सत्ता में बैठे हुए ये आपकी
मैं
करूंगा।
जिम्मेदारी है देश के
एक
संबित, ओके, ऑडियो
युवाओं के प्रति।
ये शांत तो हो जाएं।
डाउन, संबित बोलिए।
देखिए, मुझे आश्चर्य हो रहा है, सारा दोष आरएसएस का, बीजेपी का, बीसीसीआई का, मगर पाकिस्तान का कोई दोष नहीं है। मुझे समझ में नहीं आता है इनको पाकिस्तान के खिलाफ एक लाइन बोलने में इतन, इत, इत, इतना क्यों मुश्किल हो जाता है भैया। दूसरी बात है, आप देखिए, हाँ, ये तो ये तो एक मैच के बाद आतिशबाजी हुई है इस देश में तो सेवन,
नहीं, पर न्यूजीलैंड, न्यूजीलैंड से पाकिस्तान जीता, कोई पटाखा नहीं जला, कोई सुनाई दी थी संबित पात्रा आपको आवाज?
अरे मैं जवाब दे रहा हूं,
हो सकता है मुझे नहीं। जी
नहीं नहीं सुनिए अमीश भाई, इस देश में 76 हमारे सीआरपीएफ के जवान शहीद हो गए थे, उस पे इस देश में आतिशबाजी चल गई थी, इस देश के अंदर उसको सेलिब्रेट कर लिया गया था। ये तो खेल है, ट्रोजन हॉर्स का ये हाल है इस देश के अंदर कि हमारे जवानों को मार देने पर, उनके शहीदी पर यहां सेलिब्रेशन हो गया है।
जी,
और तो और आतिशबाजी, हिंदुस्तान ने भी आतिशबाजी किया था यहां पर सर्जिकल स्ट्राइक करके पाकिस्तान के खिलाफ।
बहुत
इन लोगों का चेहरा देखने लायक।
जी जी संबित, संबित, समय मेरे पास इतना ही है, मैं माफी चाहता हूं, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। मैं माफी चाहता हूं आपसे भी, आ, आ, शोहेब और दूसरे पैनलिस्ट से भी कि मैं उनके पास नहीं आ पाया वापस में, लेकिन फिलहाल आर पार में इतना ही। लेकिन आज का निष्कर्ष यही है कि पहचान लो कौन कहां खड़ा है, हर चीज बोल के नहीं बताई जाती, कुछ समझदारी से समझ लेना चाहिए। नमस्कार।